दूसरा ऐसा ही एक और किस्सा मैं आपको बताता हूँ जहाँ रियली हम नियति या कुदरत के आगे मजबूर रहे। एक्चुअली dowsing astrology में जब हम किसी भी व्यक्ति को स्कैन करते हैं, डायग्नोज करते हैं, उसका अगला पिछला सारी चीज़ देख सकते हैं। आने वाली स्थिति परिस्थितियों के बारे में लगभग सभी चीज़ का ज्ञान उसमें मिल जाता है। और क्योंकि मंत्रों का पावर होता है तो वो थर्ड आई चक्र जो होता है वो बहुत स्ट्रांगली वर्क करता है। तो एक व्यक्ति के बारे में जब हमने डायग्नोज करा था और उनको, अभी हम हैं जैन तीर्थ shree ghantakarn mahavir साधना केंद्र में। इस तीर्थ का निर्माण भगवान की प्रतिष्ठा सन 2023 अप्रैल में हुई थी। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ अभी जो हम मंत्र healing या dowsing astrology से जिन केसेस को करते हैं उसके बारे में। अब कई बार क्या होता है कि कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं जिसमें हम नियति या कुदरत के आगे मजबूर होते हैं, और कई बार कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं कि जहां लोग अपनी आदत के आगे मजबूर होते हैं। <clears throat> मैं आपको ऐसे ही कुछ किस्सों के बारे में जो रियल केसेस जिनको हमने डील किया उसके बारे में बता रहा हूँ। एक व्यक्ति थे जिन्होंने मुझसे मंत्र healing चाही। जब मैंने मंत्र healing करी, उनको dowsing astrology से पूरा डायग्नोज करा, स्कैन करा, तो मैंने उनको बताया कि एक दिन बाद ही, मतलब कल के दिन आपको हार्ट अटैक आने वाला है, आप तुरंत उसकी व्यवस्था भी करें मेडिकली भी, और रेगुलर अभी जो अब 2 दिन 1.5 दिन बचा है उसमें रेगुलर मैं आपको मंत्र healing दूंगा। उन्होंने मंत्र healing तो नहीं ली, डॉक्टर को दिखाया, अपना हार्ट का चेकअप करवाया। डॉक्टर ने उनको बताया कि आप फिट हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। उनका मेरे पास वापस फ़ोन आता है, बट फिर भी मैंने उनको बताया कि जो चीज़ मैं देख रहा हूँ, जो चीज़ मैंने डायग्नोस करी है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ कुदरत के आगे हम भी मजबूर या सामने वाले की आदत के आगे वो मजबूर।
अगले दिन जो मैंने उनको समय बताया था कि लगभग शाम के समय हार्ट अटैक आने की संभावना बन रही है, ठीक वैसा ही हुआ और शाम के बाद उनकी फ़ोटो मेरे व्हाट्सएप पे आ गई। तो मन को बड़ा दुख भी हुआ कि एक व्यक्ति जिसको हम पूरी जानकारी दे रहे हैं, लेकिन क्योंकि वो अपनी आदत के आगे मजबूर है, या आप नियति कह लें, जो भी कुछ है, लेकिन चाह कर भी वो व्यक्ति भी अपने आप को बचाने की जद्दोजहद नहीं कर पाया। दूसरा ऐसा ही एक और किस्सा मैं आपको बताता हूँ जहाँ रियली हम नियति या कुदरत के आगे मजबूर रहे। एक्चुअली dowsing astrology में जब हम किसी भी व्यक्ति को स्कैन करते हैं, डायग्नोज करते हैं, उसका अगला पिछला सारी चीज़ देख सकते हैं। आने वाली स्थिति परिस्थितियों के बारे में लगभग सभी चीज़ का ज्ञान उसमें मिल जाता है। और क्योंकि मंत्रों का पावर होता है तो वो थर्ड आई चक्र जो होता है वो बहुत स्ट्रांगली वर्क करता है। तो एक व्यक्ति के बारे में जब हमने डायग्नोज करा था और उनको बताया कि उनके परिवार वालों को बताया कि इस इस तारीख को इतने इतने बजे इनकी डेथ होने वाली है, और नॉर्मली ऐसा हर बार नहीं कर पाते कि हम किसी की डेथ को प्रिडिक्ट करें, क्योंकि ये हमारी सर्विसेज में नहीं होता है। लेकिन जहाँ बहुत ही ज़्यादा क्लोज कांटेक्ट में स्थितियाँ आ जाती हैं कि अब बताना बड़ा ज़रूरी है, लगभग तभी उसी वक्त इन सब चीज़ों को बताता हूँ, नहीं तो नॉर्मली मैं ऐसी चीज़ें बताता भी नहीं हूँ किसी को।
तो मैं
एक सर्टेन टाइम लिमिट बता देता हूँ, उसको सीवियर करके बता देता हूँ, अदरवाइज़ नहीं बताता हूँ। लेकिन जहाँ कहीं कोई होता है कि जहाँ अपने पास दिन नहीं दिख रहे होते, तब सामने वाले को अवेयर करना पड़ता है, उनके परिवार को अवेयर करना पड़ता है कि भाई आप हमसे मदद ले सकते हो तो हमसे भी लो।
क्लोज कॉन्टैक्ट बहुत।
और क्योंकि हमने ऐसे बहुत सारे केसेस में कई लोगों की मदद करी है और उनका वो समय निकाला है जो उनका मृत्यु का समय था, क्योंकि जीवन में नियति का एक नियम है कि आपको जीवन में हर चीज़ दो बार मिलती है। वो जन्म के योग भी दो होते हैं, विवाह के योग भी दो होते हैं, मृत्यु के योग भी दो होते हैं। तो इसलिए यदि पहले योग में आपको कोई अच्छे प्रकार से उन सब चीज़ों को हैंडल कर लेता है तो नेचुरली आपके पास एक लाइफ एक्सटेंड होती है। बहरहाल तो वो सारी चीज़ें मैंने देख ली थी और उनको बताया कि इस इस दिन पर इतने इतने बजे ऐसी ऐसी स्थिति हो सकती है। उनका परिवार अवेयर रहा, लेकिन क्योंकि हमें मालूम था कि अब किसी भी सूरत हाल किसी भी तरह से बचने की स्थिति नहीं है, ये फाइनल टाइम है। उन्होंने भी मेडिकली ट्रीटमेंट चल रहे थे, सारी चीज़ें होती रहीं। उनको जो टाइम बताया था कि इस टाइम पर डेथ होने की संभावना है, उस टाइम पर उनका भी पहले फ़ोन आया मेरे पास, इसे टाइम हो रहा है।
मैंने कहा हाँ हो तो रहा भाई, अब क्या कर सकते हैं, जितना है हमारे हाथ में हम भी वो कर रहे हैं। और ठीक जो मैंने टाइम दिया था उसके 2 मिनट बाद उनका कॉल आता है कि he is no मोर। तो ये बड़ी विडम्बना वाली चीज़ें होती हैं कई बार, और कई केसेस में ऐसा भी होता है। मैंने एक यंग पर्सन था बेसिकली, उसका एक केस करा था जहाँ पर उसको तो बहुत सारे जगह पर, जैसा नॉर्मली होता है आदमी बहुत सारी जगहें जाता है, मालूम करता है, जहाँ उनको बता दिया जाएगा कि ये सर्टेन पीरियड है आपका, ऐसा ऐसा, यहाँ पर ऐसी ऐसी ग्रहों की दशा है और यहाँ पर मृत्यु तुल्य स्थितियाँ हैं आपकी। लेकिन वहाँ पर मैंने उस व्यक्ति को बचाया था। जिस समय उसका मृत्यु जैसा समय था, मैंने उस टाइम उसका उस व्यक्ति के साथ में कुछ इस तरीके की घटनाओं को अंजाम दिलवाया। बेसिकली वो सारी क्रिया प्रक्रिया जो भी होती है उस टाइम पर किसी की दुर्घटना के समय की, वो मैंने सारी वैसी की वैसी उसके साथ में करवाई थी। और ये प्रभु कृपा रही, मेरे घंटाकर्ण महावीर का आशीर्वाद रहा, हमारे इष्ट देव आराध्य का आशीर्वाद रहा, वो मंत्रों की ताकत रही कि वो सारा घटनाक्रम उसके साथ घटा, लेकिन वो सारी चीज़ छोटे रूप में निकल गई और वो व्यक्ति आज कई सालों के बाद भी बहुत अच्छे हैं, स्वस्थ हैं अपने परिवार के साथ। चलिए आगे भी और बात करेंगे अपन इसी तरह के कुछ और सच्ची घटनाओं के बारे में।